तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा वेस्ट बंगाल के टॉप फाइब बेस्ट इंजिनेरिंग कॉलेजेज के बारे में तो नमबर एक पर आता है आयाइटी खड़कपूर ये किसी ना किसी का जरूर ड्रीम कॉलेज होगा इसमें एडमिशन के लिए आपको जे म पैकेजेज की बात करें तो 2.68 करोड इसका हाइस पैकेज है और 18.75 लाक इसका मीडियन पैकेज देखने को मिलता है 2100 एकर के केंपस एरिया में इस कॉलेज को बनाया गया है जो कि इंडिया का सबसे बड़ा इंजिरिंग कॉलेज है एरिया वाइस नमबर दो पे आता है जादोपूर इनुवर्सिटी या कई सारे आईएटी को टक कर देता है इसमें एडमिसन के लिए आपको WBJ के एक्जाम क्लियार करना पड़ते है जो कि वेस्ट बंगाल का अपना इंट्रेस एक्जाम है इसकी एने फ्रेंकिंग ही 11 है इसक्रीन पे आ आपके उपर मैंने ओल्रेडी वीडियो बना रखिया जो आपकी आप डिस्क्रीप्शन में जाके देख सकते हैं नमबर तीन पे आता है निट दुरगापूर इसमें एडमिसन के लिए आपको JMS का एक्जाम क्लियर करना पड़ते हैं ओवर ओल इसकी एने फ्रैकिंग 72 है औ और 22,700 इसकी होस्टल फीज है और लास्ट यर इसकी CSC क्लोजिंग रैंक 11,092 है होम स्टेट के लिए और 8,689 है आउटसाइड स्टेट के लिए अब पैकेजे इसकी बात करें तो 57.28 लाग इसका हाइट पैकेज है और 11.54 लाग इसका एवरेज पैकेज देखने को मिलता है और इस कोलेज को 187 एकर में बनाया गया है नमबर चार पे आते है आई आई एस्ट सीपपूर यानि इंडियन इंस्टिट आफ इंजिनेरिंग साइन्स एंड टेकनोलजी इसमें भी एडमिशन के लिए आपको जेमेस का एक्जाम क्लियर करना पड़ता है ओवराल इसकी एन इंजिनेरिंग एनेफ रैंकिंग 40 है फीज की बात करें तो 71,000 है इंस्टिट फीज और 29,500 है होस्टल फीज और लास्ट यार इसकी CSE क्लोजिंग रेंक 9,377 है होम स्टेट के लिए और 12,208 है आउटसाइड स्टेट के लिए और इसकी हाइट स्पेकेज की बात करें तो 45, 40,222 में और 51,75,212 में और इस कोलेज को 114,18 के केमपस एरिया में बनाया गया है नमबर पांच पे आता है जी एनाइटी कॉल खत्ता यानि गुरु नानक इंस्टिट फ टेकनोलिजी इसमें एडमिसन के लिए आपको WBJ का एक्जाम क्लियर करना पड़ता है 201 से लेकर 5,520 इसकी NF रेंकिंग रहती है फीस की बात करें तो 4.7 लाक इसकी पूरे 4 साल के फीस लग जाती है वहीं पैकेज इसकी बात करें तो 24 लाक इसका हाइस पैकेज है और 5 लाक का एवरेज पैकेज देखने को मिलते है तो यह थे वेस्ट बंगाल के टॉप 5 बेस्ट इंजीरिंग कॉलेज वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले